Dear student, we have to discuss about the lifelong learning for the sustainable development. हमने यहाँ पे sustainable development की बात के अंदर जो है ना, हम पावर्टी की बात करते हैं, डिप्राइवेशन की बात करते हैं, डेवलपिंग कंट्रीज़ की बात करते हैं, वहाँ पे रिसोर्सेज की भी बात करते हैं। अच्छा, अब हमें ये बताने की ज़रूरत है कि अब जिसकी तरह हम उसके एक एग्जांपल देते हैं आपको कि हमारे जो जंगलात हैं उनके तेज़ी से काटने से जो हमारे प्रॉब्लम बायोडाइवर्सिटी के जो इश्यूज आ रहे हैं, जिसकी ग्लोबल वार्मिंग आ रही है, हमारे जो फ्लड आ रहे हैं, हमें ये बात बताने की ज़रूरत है अपने एडल्ट्स प्रोग्राम के अंदर उन लोगों को बताने की ज़रूरत है कि आप ये देखें कि आपके इस असरात से, यानी जंगल काटने से जो असरात मुरतब हो रहे हैं, हमें अब उसकी एजुकेशन देने की ज़रूरत है। और ये एजुकेशन सिर्फ किताबों में देने की ज़रूरत नहीं है, ये एजुकेशन पूरी कम्युनिटी को देने की ज़रूरत है। ये एजुकेशन हमें अपने अडल्ट्स को देने की ज़रूरत है। इसकी दो मिसालें हैं, दो बातें जो इम्पोर्टेंट हैं। एक हमारे पास जंगलात का कटाव और दूसरी बात हंटिंग। अब देखें, शिकार करना कोई बुरी बात नहीं है, सदियों से ये चलता हुआ आ रहा है, लेकिन उसके असरात जो मुरतब हो रहे हैं हमें वो बताने बहुत ज़रूरी हैं कि हमारे बहुत से जानवर जो हैं वो नापैद होते चले जा रहे हैं। अब इसका नॉलेज अगर हम शिकार करने वालों को नहीं देंगे तो उससे हमारी जो पूरी दुनिया है, जो एज ए सैयारा इस पूरी मखलूक की जब बात करते हैं जहाँ पे मिलियंस बिलियंस के रह रहे हैं, तो अल्लाह सुबहाना ताला ने जो बैलेंस डेवलप किया हुआ है उसके अनबैलेंस होने का ख़तरा है। उसमें चाहे शिकार हो या वो चाहे जंगलात हो। अब ये वाला जो नॉलेज है, ये जब तक हम इसको डेटाबेस प्रोवाइड नहीं करेंगे कि हमें नीड कितनी है, मैं उसकी एक आम से मिसाल देता हूँ कि हमें हमारे पास कितनी जंगलात या कितनी प्लांटेशन होनी चाहिए।
हमें वो पता होना चाहिए। कितनी मौजूद है हमें वो पता होना चाहिए। कितनी प्लांटेशन की ज़रूरत है हमें वो पता होना चाहिए। कितने प्लांट्स हम काट सकते हैं अपने डेली यूज़ के लिए, हमें ये नॉलेज होना चाहिए। और ये नॉलेज कौन देगा? ये नॉलेज लाइफ लॉन्ग लर्निंग के अंदर तमाम अडल्ट्स को अवेयरनेस के ज़रिए सब लोगों को बताया जाएगा। और बिल्कुल इसी के पैरामीटर के ऊपर हंटिंग की बात आती है। हमें ये बताना ज़रूरी है कि कौन-कौन से जानवर हैं जिनका शिकार आप कर सकते हैं, उनका ग्रोथ रेट जो है वो इतना है कि आपके शिकार करने से उनकी जो ज़िंदगी है वो ख़त्म नहीं होगी, वह या वो जानवर जो है वो दुनिया से नापैद नहीं हो जाएगा। अब इसके लिए हमें लाइफ लॉन्ग लर्निंग के लिए अंदर ये हमारे पास डाटा होना ज़रूरी है कि ओवरऑल हमारे पास जो एनिमल्स हैं उनकी जो दुनिया है, एस्टिमेशन करके कि वो दुनिया कितनी है, नंबर एक। नंबर दो, इस सैयारे के सर्कल को बैलेंस रखने के लिए कितनी हमारी बुनियादी नीड है। नंबर तीन, कितनी अवेलेबिलिटी है कि आप कितना शिकार कर सकते हैं। नंबर चार, अगर इससे ज़्यादा करेंगे तो उसके नुकसान क्या मुरतब हो जाएंगे। मैं उसे एक मिसाल देता हूँ। अगर हम जंगल से सारे हिरन के, के शिकार हम कर लें तो हमें सोचने की ज़रूरत है कि फिर शेर कहाँ से खाएगा, चीता कहाँ से खाएगा, फिर वो कहाँ से शिकार खाएंगे। इसका मतलब है कि इस पूरे सैयारे के अंदर जो दुनिया की जानवरों की लाइफ है उनके अंदर और जो जंगलात है इनके अंदर कितना एक हम दखल अंदाजी कर सकते हैं, कितना शिकार हम कर सकते हैं, कितना जंगल हम काट सकते हैं। ये नॉलेज जो है ये अवेयरनेस के ज़रिए एडल्ट्स को देना ज़रूरी है और ये लाइफ लॉन्ग लर्निंग के अंदर भी जो है ना हमारे पास ये नॉलेज दिया जा सकेगा। और इस नॉलेज के अंदर हम अपने जंगलात के और जो जानवरों का एक दुनिया है उसको हम सेव कर सकते हैं।